आज आपके साथ बहुत ही टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर एनर्जी बॉल की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और थायराइड की दिक्कत है, उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रेसिपी है। इसका इस्तेमाल करने से आप अपने इम्यून सिस्टम को भी बेहतर कर सकते हैं। जिन लोगों को सर दर्द, कमर दर्द या कोई भी दर्द की प्रॉब्लम रहती हो तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी है और आपकी स्किन और बालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बालों का झड़ना भी कम हो जाता है और स्किन बहुत ही ज़्यादा चमकदार हो जाती है और बच्चों के लिए भी बहुत ही बेस्ट रेसिपी है। बच्चों में कोई भी दिक्कत हो तो आप इसको ज़रूर खिलाइएगा। बच्चों की आँखों की रोशनी और दिमाग बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो जाएंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने वन फोर्थ कप यहाँ पे घी ले लिया है। तो मैंने यहाँ पे देसी घी का यूज़ किया। तो आपने सारी रेसिपी में देसी घी का यूज़ करना है। तो अगर आप टेबल स्पून से नापो तो चार से पाँच चम्मच हमने यहाँ पे देसी घी लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने आधा किलो जो है बादाम ले लिए हैं और इनको मैंने एक बादाम में से दो से तीन पीस कर लिया है, तो आधा इनको काट लिया है। तो काट के हमने इसको यूज़ करना है और उसके बाद हमने इसको दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे फ्राई कर लेना है। हल्का सा इसमें क्रंचीनेस आ जाएगा तब तक इसको हमने फ्राई करना है। तो लगातार चलाते हुए आपने लो टू मीडियम फ्लेम ही रखनी है और इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। ज़्यादा हमने इसको फ्राई नहीं करना है वरना ये जो है इनमें कड़वाहट आ जाती है। इसके बाद हमने जो है यहाँ पे 250 ग्राम काजू डाल लेने हैं। काजू को भी हमने यहाँ पे बीच में से काट लिया है, तो एक काजू में से दो से तीन पीस कर लेने हैं। अगर आपके पास बादाम कम हो तो आप बादाम और काजू को यहाँ पे एक साथ भी फ्राई कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे बादाम ज़्यादा डाले हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे काजू को अलग से फ्राई किया है। तो काजू जो है बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, तो इसलिए इसको भी लो टू मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए ही फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं काजू जो है कलर ये जल्दी चेंज हो जाता है इनका, तो हमने इसको भी ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ एक से दो मिनट तक और लो टू मीडियम फ्लेम पे हमने लगातार चलाते हुए इसको फ्राई कर लेना है। तो देखिए आप देख सकते हैं काजू का जो है कलर चेंज हो चुका है, ये हल्के से क्रंचीनेस इनमें आ चुकी है। अब हम इनको जो है बाहर निकाल लेते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे 250 ग्राम ही पम्पकिन सीड्स डाल लेने हैं, यानी कि कद्दू के बीज जो आते हैं वो डाल लेने हैं। और इसके साथ ही हमने 250 ग्राम ही यहाँ पे सनफ्लावर सीड्स डाल लेने हैं। ये करियाना स्टोर पे आसानी से मिल जाते हैं। तो ये भी बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा healthy होते हैं ये बालों और स्किन के लिए। जैसे बालों का झड़ना हो वो बहुत ही कम हो जाता है इनसे। तो ये देख सकते हैं आप, इनको भी हमने बिल्कुल ही कम टाइम तक फ्राई करना है, बिल्कुल एक से दो मिनट तक।
जब तक ये हल्के से फूल नहीं जाते तब तक इनको फ्राई करना है और जल्दी से इनको निकाल लेना है, क्योंकि इनको ज़्यादा देर तक हमने फ्राई नहीं करना है। तो देखिए इनको भी हम बाहर निकाल लेते हैं। अगर आपकी कढ़ाई में थोड़ा घी बचा हो तो आप उसमें ही इनको फ्राई कर लीजिएगा, या फिर एक चम्मच घी डाल के आप उसमें एक कटोरी अखरोट डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने अखरोट को भी जो है काट लिया है। तो देखिए इसके भी मैंने पीसीस कर लिए हैं और उनको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी हमने ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। तो लगातार चलाते हुए हम एक से दो मिनट के लिए इनको फ्राई कर लेंगे। अब इनको भी बाहर निकाल लेते हैं। इनको फ्राई करने से होता है ये इनमें अच्छा सा क्रंचीनेस आ जाता है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं और ये ज़्यादा टाइम तक ख़राब भी नहीं होते हैं। तो देखिए इसके बाद हमने यहाँ पे थोड़ा घी और डाल लेना है। तो देखिए दो से तीन चम्मच घी मैं और डाल लूँगी। तो आपका टोटल जो है 250 ग्राम घी यहाँ पे आराम से लग जाएगा। तो देखिए इसको, इसके बाद हमने आधा कटोरी जो है यहाँ पे गोंद डाला है। को गोंद को हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाते। तो आप देख सकते हैं इनको ऐसे फोड़ के देख लीजिएगा। तो ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और इनको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो इसके बाद हमने मखाना डाल लिए हैं। मखाना को भी हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। मखाना अच्छा सोर्स है कैल्शियम का, तो मखाने से भी हड्डियाँ मजबूत होती हैं। तो ये देखिए मखाने को भी हमने दो से तीन मिनट तक, जब तक अच्छे से क्रंची नहीं हो जाते, आप हाथों से फोड़ के देख लीजिएगा, उसको तब तक फ्राई कर लेना है। तो इसके बाद हमने इसमें घी थोड़ा और डाला है, तो एक चम्मच घी का मैंने यूज़ किया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने खोपरा लिया है और उसको कद्दूकस कर लिया। तो यहाँ पे मैंने पूरा एक जो है खोपरा का यूज़ किया है और इसको हमने कद्दूकस करके इसमें डाल लेना है। इससे भी बहुत अच्छी जो है स्वादिष्ट रेसिपी बनेगी हमारी। तो इसको भी हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक इसका कलर जो है चेंज नहीं हो जाता। तो सारी चीज़ों का ये देखिए आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब इसको भी हम बाहर निकाल लेते हैं। तो सारी चीज़ें जो है हमारी फ्राई हो चुकी हैं अच्छे से। इसके बाद हमने इसको मिक्सी के जार में डालना है जो हमारे मखाने हैं और इसको हल्का दरदरा पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इसका जो है पाउडर नहीं यहाँ पे बनाया मैंने, हल्का दरदरा ही पीसा है। तो इसके बाद हमने जो काजू और बादाम लिए हैं इनको भी हम यहाँ पे पीस लेंगे। इसके साथ ही हमने यहाँ पे जो है ये बीज जो है सनफ्लावर सीड्स और ये पंपकिन सीड्स इनको भी डाल लेंगे और इनको भी हल्का दरदरा हमने पीस लेना है। तो कुछ को हमने पीसा है और कुछ को हमने जो है साबुत ही हम इसमें यूज़ करेंगे काजू और बादाम को, और जो ये सनफ्लावर और कद्दू के जो बीज हमने डाले हैं तो इनको हम साबुत भी यूज़ करेंगे और पीस के भी। तो इसके बाद हमने यहाँ पे जो है गोंद लिया है, गोंद को भी हमने यहाँ पे पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल दरदरा ही हमने पीसा है, बिल्कुल इसका पाउडर नहीं बनाया है।
तो देखिए सारी चीज़ें हमारी जो है पीस चुकी हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे वन फोर्थ कप घी और यूज़ किया है। इसके बाद हमने इसके अंदर जो है गुड़ डाल लेना है। गुड़ को भी हम तोड़ के डाल लेंगे। तो ये भी हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इससे पाचन शक्ति जो है वो बहुत ही मजबूत होती है। पहले के लोग जो है खाना खाने के बाद गुड़ ज़रूर खाते थे, तो आपने इसका यूज़ भी ज़रूर से करना है। आप चाहो तो इसकी जगह पे खजूर भी डाल सकते हो, अगर आप गुड़ नहीं डालना चाहते तो। तो देख सकते हैं हमने इसको तोड़ के डाला है और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे हमने सिर्फ मेल्ट करना है। इसकी एक या दो तार की जो है यहाँ पे चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ हमने मेल्ट करना है और ये बहुत ही जल्दी से मेल्ट हो जाता है। और लो टू मीडियम फ्लेम ही रखनी है गैस की। तो देखिए इसको हम हल्का सा चला लेंगे तो ये अपने आप ही आसानी से बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा। तो गुड़ का यूज़ हमने ज़रूर से करना है अपनी रेसिपी में। तो देखिए हमने यहाँ पे इसको मेल्ट कर लिया है, तो ये बिल्कुल अच्छे से जो है यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। अगर आपके बालों में एलोपेशिया है, बाल झड़ रहे हैं या स्किन पे कोई प्रॉब्लम है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये आपके लिए। तो आप देख सकते हैं गुड़ जो है पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है और बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसके अंदर जो है वो सारे dry fruit जो है वो मिक्स कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने, मैं आपको बता रही थी कुछ मैंने बचा के रखे थे काजू, बादाम और अखरोट साबुत वाले, तो वो मैंने पहले इसके अंदर डाले हैं। उसके बाद हमने गोंद डाल दिया है यहाँ पे। तो आपने एक बाउल जो है वो बचा के रख लेने हैं काजू बादाम के, उनको पीसना नहीं है, उनको हम साबुत डालेंगे, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं साबुत जब हम डालते हैं। और साबुत ही है मैंने यहाँ पे बीज डाले हैं, सनफ्लावर सीड्स और ये पम्पकिन सीड्स। उसके बाद जो पाउडर बना के रखा था वो डाल लिया है, पे मखाने का पाउडर भी हमने डाल लिया है।
और यहाँ
तो सारी चीज़ें जो है इसके अंदर डाल लेने के बाद हमने इसको मेल्ट कर लेना है। गैस की फ्लेम को हमने बिल्कुल लो कर दिया है यहाँ पे, बिल्कुल लो। और देखिए ये पाउडर थोड़ा और बचा था वो भी हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो अगर आपको पाउडर बना के यूज़ नहीं करना, करना तो आप यहाँ पे सारी चीज़ों को काट के भी इसमें यूज़ कर सकते हो, साबुत भी डाल सकते हो। तो देखिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पाउडर बनाया था सारी चीज़ों का, ताकि जो लड्डू हैं वो आसानी से बन जाए और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब हमने जल्दी जल्दी से सारी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि ये लड्डू जो है मिक्सचर जो है बहुत ही जल्दी जो है सेट होने लगता है, तो बाद में इसके लड्डू नहीं बन पाएंगे। अगर ये आपका सेट हो चुका है, ठंडा हो चुका है, तो आप दोबारा से इसको गैस पे रख के जो है इसको अच्छे से गर्म कर सकते हैं। हल्का सा गर्म करने के बाद ये फिर से उसी फॉर्म में आ जाएगा। तो देखिए मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। आप चाहो तो अगर लड्डू नहीं बनाना चाहते तो इस मिक्सचर को ऐसे भी खा सकते हो, ये ऐसे भी बहुत ही बढ़िया लगता है। मुझे जो है ये ऐसे मिक्सचर अच्छा लगता है।
आप ये एक लड्डू बना के बच्चों को हर रोज़ एक लड्डू ज़रूर दीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा healthy और फ़ायदेमंद होते हैं। बच्चों हो या बड़े हों, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा healthy और फ़ायदेमंद है। तो आपके जोड़ों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, या फिर आपके कमर दर्द हो, सर दर्द हो, या बालों का झड़ना हो, या स्किन से कोई प्रॉब्लम हो, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है सबके लिए। या फिर आपने जो है यहाँ पे वेट लॉस अगर करना है तो आप इसकी जगह खजूर का यूज़ कर सकते हैं। आप गुड़ की जगह खजूर का यूज़ कीजिएगा तो ये वेट लॉस में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। क्योंकि अगर आप जिम जाते हैं तो उसके लिए आपको एनर्जी चाहिए होती है, तो ये एनर्जी बॉल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
हैं।
तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं आपके लिए ऐसी नई नई रेसिपी लाती रहूँ। बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.